एक सौ दस रुपये का शेयर टूटकर आठ रुपये पर आ गया। कंपनी का घाटा बढ़कर सात हजार दो सौ पंचानवे रुपये करोड़ हो गया। vodafone idea L T D Q एक रिजल्ट, कर्ज में डूबी दूरसंचार कंपनी vodafone idea वीआईएल का चालू वित्त वर्ष की जून में समाप्त पहली तिमाही का एकीकृत शुद्ध घाटा बढ़कर सात हजार आठ सौ चालीस करोड़ रुपए पर पहुंच गया है। कंपनी को इससे पिछले वित्त वर्ष की समान तिमाही में सात हजार दो सौ पंचानवे दशमलव सात करोड़ रुपए का शुद्ध घाटा हुआ था। आज सोमवार को कंपनी के शेयर मामूली गिरावट के साथ आठ दशमलव शून्य पाँच रुपये पर बंद हुए। कंपनी ने क्या कहा? vodafone idea ने सोमवार को शेयर बाजारों को भेजी सूचना में कहा कि तिमाही के दौरान उसकी एकीकृत परिचालन आय दो दशमलव तीन प्रतिशत बढ़कर दस हजार छह सौ पचपन दशमलव पाँच करोड़ रुपए पर पहुंच गई, जो इससे पिछले वित्त वर्ष की समान तिमाही में दस हजार चार सौ छह दशमलव आठ करोड़ रुपए थी। vodafone idea की प्रति ग्राहक औसत कमाई एआरपीयू जून तिमाही में बढ़कर एक सौ उनतालीस रुपये हो गई, जो इससे पिछले साल की समान तिमाही में एक सौ अट्ठाईस रुपये थी। कंपनी के शेयरों का हाल। कंपनी के शेयरों की हिस्ट्री की बात करें तो यह शेयर पिछले एक साल में नौ दशमलव शून्य चार परसेंट गिरा है। वहीं पिछले पाँच साल में इस शेयर में तिहत्तर दशमलव आठ एक परसेंट की गिरावट आई है। इस दौरान इसकी कीमत तीस रुपये से टूटकर वर्तमान प्राइस तक आ गई है। 2015 में इस शेयर की कीमत एक सौ दस रुपये थी और अब यह वर्तमान में तिरानवे परसेंट तक लुढ़क गया है।